क्या जब बाबा को पता था कि इतनी बड़ी संख्या में लोग पहुंचेंगे तो जो इंतजाम और जो सेवादार लगाए गए थे क्या उनको व्यवस्थित नहीं करना था बाबा को? इसके अलावा लोग ये भी बता रहे हैं कि बाबा ने मंच से इस बात को कहा था कि जो भी मेरा चरण रज लेगा, क्योंकि जो खबर निकल के सामने आ रही है वो एक रंगोली भी बनी थी जो पंडाल के सामने थी। देखिए, बिल्कुल बाबा कहाँ है ये अब तक साफ नहीं हो पाया है, लेकिन सोर्सेज बता रहे हैं कि बाबा अपने मैनपुरी वाले आश्रम में ही हैं। लेकिन जिस दिन ये पूरी घटना हुई थी उस दिन बाबा यहाँ पर मौजूद थे। जहां मौजूद हैं ये पंडाल जो आप देख पा रहे हैं, इसी के अंदर सत्संग का पूरा कार्यक्रम चल रहा था। और जब बाबा यहाँ से निकले थे तो बाबा के चरण रज को लेने के लिए यहाँ से लोग जो है वो बाबा के पीछे पागल होकर दौड़े थे और उसी क्रम में एक के ऊपर एक जो लोग हैं वो चढ़ते गए और ये पूरा का पूरा हादसा जो है उसको अंजाम दिया गया। इसके अलावा ये हमारे सोर्सेज बता रहे हैं कि इस रास्ते से, ये जो जी टी रोड है, इस रास्ते से जब बाबा आगे की तरफ बढ़े थे तो लगभग एक से दो किलोमीटर आगे जाने के बाद उनको इस बात की खबर मिल गई थी कि यहाँ पर इस तरीके से भगदड़ हुई है और कई लोग दबे हुए हैं। लेकिन इससे पहले कि बाबा यहाँ पर आते, बाबा देखते, बाबा फरार हो चुके थे। वेद प्रकाश बताया जा रहा है कि जो मुख्य आरोपी है उसने फोन करके बाबा को इस बात की जानकारी दी थी कि यहाँ पर इस तरीके का हादसा हुआ है और लगभग दो चालीस के आ, समय के अनुसार जो है बाबा आ, जो है वो फरारी काट लिया था और उसके बाद से बाबा कहाँ है ये किसी को नहीं पता है। हाथरस के अंदर भी लोग यही सवाल कर रहे हैं कि क्या जब इस बात की जानकारी मिली थी या क्या जब बाबा को पता था कि इतनी बड़ी संख्या में लोग पहुंचेंगे तो जो इंतजाम और जो सेवादार लगाए गए थे क्या उनको व्यवस्थित नहीं करना था बाबा को? इसके अलावा लोग ये भी बता रहे हैं कि बाबा ने मंच से इस बात को कहा था कि जो भी मेरा चरण रज लेगा, क्योंकि जो खबर निकल के सामने आ रही है वो एक रंगोली भी बनी थी जो पंडाल के सामने थी और बाबा ने कहा था कि जो इसका चरण रज लेगा उसकी सारी बीमारियां दूर हो जाएंगी, वो एकदम सुखी हो जाएगा और वो तर जाएगा। ऐसे में बाबा की बात को मानकर वो सारे लोग उस चरण रज को लेने के लिए भागने लगे, पीछा करने लगे और उसी क्रम में इसी रास्ते से आप जो देख रहे हैं एक संकड़ा सा रास्ता है सामने जिसको एक बैरिकेड करके रोका गया था क्योंकि बाबा के निकलने का ये सारा रास्ता था सीधे, इसी पे लोग चढ़ने लगे, आगे बढ़ने लगे और हल्की सी यहाँ पर फिसलन के कारण जो है वो यहाँ से लोग फिसलना शुरू हुए और ये फिसलने का सिलसिला लगभग ये पूरे रोड तक चलता रहा और रोड के उस तरफ जाकर जो लोग हैं वो नीचे गिरे और एक के ऊपर जो है वो एक दबते चले गए। क्या जब बाबा को पता था कि इतनी बड़ी संख्या में लोग पहुंचेंगे तो जो इंतजाम और जो सेवादार लगाए गए थे क्या उनको व्यवस्थित नहीं करना था बाबा को? इसके अलावा लोग ये भी बता रहे हैं कि बाबा ने मंच से इस बात को कहा था कि जो भी मेरा चरण रज लेगा, क्योंकि जो खबर निकल के सामने आ रही है वो एक रंगोली भी बनी थी जो पंडाल के सामने थी।